गुड मॉर्निंग, नमस्कार, कैसे हैं आप सभी? मैं अतुल कुमार शर्मा एक बार फिर आप सभी के लिए एक इम्पोर्टेंट नियम के साथ उपस्थित हूँ। बच्चों, इस लेक्चर में हम लोग जानेंगे हाइजेनबर्ग का अनिश्चितता का सिद्धांत। हाइजेनबर्ग का अनिश्चितता का सिद्धांत बहुत ही अधिक इम्पोर्टेंट है। एग्जाम में कई बार बच्चों इस नियम को पूछा गया है, इस सिद्धांत को पूछा गया है। तो मैं एक एक करके इस सिद्धांत की आपको जानकारी देता हूँ। आप लोग वीडियो को इस तरह से देखना कि आपको वीडियो देखते समय ही हाइजेनबर्ग का यह सिद्धांत कंप्लीटली याद हो जाए। फिर आपको कहीं अन्य बुक्स से अथवा नोट्स से इसको याद करने की आवश्यकता ही ना रहे, ऐसा उद्देश्य है इस लेक्चर को बनाने का। हाइजेनबर्ग का बच्चों यह सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया और कब प्रतिपादित किया, सबसे पहला पॉइंट यही हम लोग डिस्कस करेंगे। बच्चों, हाइजेनबर्ग का यह जो सिद्धांत आप देख रहे हैं, इसको प्रतिपादित किया गया था सन 1972 में। किसने प्रतिपादित किया, क्या नाम था उन वैज्ञानिक का, तो आपके सामने मैंने लिख रखा है वर्नर हाइजेनबर्ग। वर्नर हाइजेनबर्ग नामक वैज्ञानिक ने सन 1972 में बच्चों यह नियम प्रस्तुत किया था। यह नियम क्या है, नियम भी एक बार देख लीजिएगा, आपके सामने मैंने लिख रखा है कि सटीक रूप से छोटे गतिशील कण, कोई छोटा गतिशील कण है तो उस छोटे गतिशील कण की स्थिति और वेग, वेग का मतलब गति, दोनों का एक साथ निर्धारण करना संभव नहीं है। बहुत ही पूछा जाने वाला यह नियम है बच्चों, बहुत ध्यान से एक बार देख लीजिएगा। हम लोग गति को और स्थिति को अगर निर्धारित करते भी हैं तो बच्चों बस सटीक रूप से कितना प्रमाणित होगा इसके बारे में कह पाना सही नहीं होगा। तो आपको करना क्या है, इस नियम को यहीं पर याद कर लेना है कि सटीक रूप से किसी छोटे गतिशील कण की स्थिति और उसके वेग दोनों का निर्धारण एक साथ किया जाना संभव नहीं है। एक समय में हम स्थिति को बता सकते हैं या फिर वेग को बता सकते हैं, लेकिन दोनों को एक साथ निर्धारित कर पाना, एक साथ जान पाना बच्चों संभव नहीं है। तो आई होप आपको यह नियम यहाँ पर याद हो गया होगा। एक बार फिर से हम लोग इसको रिपीट करेंगे। सटीक रूप से किसी छोटे गतिशील कण की स्थिति और उसके वेग को निर्धारित करना संभव नहीं है।
बच्चों, हाइजेनबर्ग ने इसका मैथमेटिकल रिलेशन भी बताया था, मैथमेटिकल इक्वेशन अर्थात गणितीय समीकरण को भी बच्चों प्रस्तुत किया था। वो गणितीय समीकरण क्या है आप देख लीजिएगा, delta X delta P is greater than H upon four pi, is greater than H upon four pi. जहां डेल्टा एक्स क्या चीज़ है आप देख रहे हैं, स्थिति में अनिश्चितता। डेल्टा एक्स क्या है, स्थिति में अनिश्चितता है। डेल्टा पी क्या है बच्चों, गति में अनिश्चितता है। और एच क्या चीज़ है, एच देखिएगा बच्चों, एक वैज्ञानिक थे प्लांक, जिन्होंने अपना नियतांक दिया था, जिसको एच से उन्होंने शो किया था। तो delta X into delta P is greater than H upon four pi, यही डेरिवेशन बच्चों हाइजेनबर्ग ने दी थी। डेल्टा एक्स स्थिति में अनिश्चितता है, डेल्टा पी गति में अनिश्चितता है, एच क्या चीज़ है, प्लांक नियतांक है। तो I hope आपको यह नियम यहीं पर याद हो गया होगा। हाइजेनबर्ग का यह अनिश्चितता सिद्धांत कब दिया गया, किसने दिया, क्या नियम था और बच्चों इसका मैथमेटिकल डेरिवेशन क्या है, तो मैंने आपके सामने इस कंप्लीट नियम को रखा है। बच्चों, जिन्होंने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, कृपया मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि मेरे द्वारा अपलोड की जाने वाली सारी वीडियोज़ की notification आपको सबसे पहले मिलती रहे। तो बच्चों, कैसा लगा आपको यह वीडियो, मेरी कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करें, अपना नाम भी मुझे लिख करके बताएं। चलिए मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए घर पे रहिए, सेफ रहिए।